हर प्रतियोगी परीक्षा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है और करीब करीब अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको लगभग हर प्रतियोगी परीक्षा में आठ से लेकर तीस प्रश्न तक देखने को मिल सकते हैं। मतलब ये होता है कि कभी कभी तो स्थिति ये बनती है कि करंट अफेयर पर आधारित कुछ अन्य टॉपिक पर जो प्रश्न होते हैं वो भी बन जाते हैं। तो करंट अफेयर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है और आपको इसकी तैयारी नियमित तौर से करनी चाहिए। अगर आपको ये लग रहा है कि जब परीक्षा आ जाएगी और उस परीक्षा के दौरान मैं ये करूँगा कि मैं पूरे पूरे एक साल का जो करंट अफेयर है उसको मैं पढ़ के चला जाऊँगा, तो ये तरीका भी आपका गलत होगा। और अगर आपको ये लग रहा है कि आप प्रतिदिन जो है दो घंटे करंट अफेयर दे रहे हैं, करंट अफेयर को दे रहे हैं कितने, प्रतिदिन दो घंटे, तो ये तरीका भी आपका गलत है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर करंट अफेयर के बारे में आपको तैयारी करनी है तो प्रतिदिन आपको कितना समय देना चाहिए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आप सब कुछ छोड़ के केवल करंट ही पढ़ रहे हैं, बहुत ही डेप्थ में जा रहे हैं, तो इसका भी कोई बहुत फ़ायदा आपको नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप देख रहे होंगे यूट्यूब पर या फिर बहुत सारी वेबसाइट्स भी हैं, वहाँ पर आपको डेली के जो करंट अफेयर हैं वो करवाए जाते हैं। तो डेली के दो, डेली के जो 10 से 15 एम सी क्यूज होते हैं ये मोर देन एनफ होते हैं, ये इम्पोर्टेंट भी होते हैं और आपके लिए ज़रूरी भी होते हैं। तो डेली जो है 10 से 15 एम सी क्यूज जो बन रहे हैं वो लगा लीजिए। और साथ ही साथ आपके लिए यहाँ पर जो टाइमिंग होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो पूरा टाइम निर्धारित करें, 10 से 15 प्रश्न आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो डेली जो है लगभग अगर आप 30 से 40 मिनट दे रहे हैं तो ये आपके लिए सही समय है, मतलब इससे ज़्यादा तो नहीं ही देना है आपको। तो डेली का 30 से 40 मिनट, यानी कि अगर आप देखेंगे तो पूरे पूरे महीने में लगभग 15 से 20 घंटे आपका करंट हो जाता है। तो ये बहुत ही शानदार तैयारी आपकी होगी, ठीक है। अब नोट्स में क्या-क्या लिखना है आपको, तो देखो जो नोट्स होता है इसमें सबसे ज़रूरी पार्ट ये होता है कि जो स्टेटिक वाला पोर्शन है, स्टेटिक वाला जो पोर्शन है उसको ज़रूर आप अपने नोट्स में शामिल करें, क्योंकि ये चीज़ें नहीं बदलती हैं। और करंट अफेयर में मतलब जो वर्तमान में चल रहा है, जो करंट चल रहा है, उसमें वो चीज़ें जो कि एग्ज़ाम पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और बहुधा चेंज नहीं हो रही हैं, तो ये दो चीज़ें आप नोट करें। जैसे कि अगर आपको ये लग रहा है कि 20 प्रश्न हमने पढ़े हैं और इसमें से केवल 10 प्रश्न ही ऐसे हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछे पूछे जा सकते हैं, तो वो जो 10 प्रश्न हैं उस पर जो मेन पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पर नोट कर लें, वो आपका बेटर रहेगा, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि कितना समय दें, तो प्रतिदिन आधा घंटे का समय दें। डेली आधा घंटा अगर आप देते हैं, महीने में 15 से 20 घंटे हो जाते हैं। नोट्स बनाएं और इसमें क्या-क्या लिखेंगे तो बस वही लिखें जो कि बहुधा पूछे जाते हैं। स्टेटिक वाला जो पोर्शन है उसको ज़रूर से ज़रूर आप जो है कंप्लीट कर लें। कोई भी प्रतियोगी परीक्षा होती है तो उसमें कब तक का जो करंट अफेयर है पूछा जाता है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर वैसे तो अगर आप देखेंगे, जैसे कि अगर आप पीसीएस के बारे में बात करें तो पिछले एक साल का प्रश्न भी पूछा जा सकता है, लेकिन कब तक का इम्पोर्टेंट है तो पिछले छः से सात महीने का जो होता है करंट अफेयर, ये सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो पिछले छः सात महीने का जो करंट है इसको ज़रूर ही आप लोग तैयार करते रहें और बेहतर होगा कि अगर आप एक एस्पिरेंट हैं तो करंट अफेयर और साथ ही साथ जो एक आपका A I R all India radio पर जो न्यूज़ आता है पंद्रह बीस मिनट का, वो आप ज़रूर सुनें। इससे आपका जो करंट होगा उस पर आपकी ग्रिप अच्छी बन जाएगी, ठीक है। तो छः सात महीने और बेहतर होगा कि आप नियमित तौर से पढ़ें। छः सात महीने का थोड़ा सा डीप में आपको यहाँ पर पढ़ना होगा। करंट अफेयर पढ़ते समय क्या क्या पॉइंट्स हैं जिस पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। देखो फ्रेंड्स, जो नियुक्तियाँ होती हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में, तो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर आप जो पी वाई क्यूज़ हैं उसको लगाएंगे तो आपको फील्ड पता जो फील्ड है वो पता चल जाएगा कि किस किस टॉपिक से प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं और कौन से टॉपिक ऐसे हैं जहाँ से प्रश्न बनते ही नहीं हैं। तो आपको जो है यहाँ पर जो पिछले साल के क्वेश्चन पेपर हैं, पी वाई क्यू जिसको कहते हैं आप, वो आप ज़रूर मेंटेन करें। और जो किताबें चर्चा में रहती हैं, इसमें एक होता है पुरानी किताबें, जैसे कि अगर आप देखेंगे तो कुछ पुरानी किताबें हो जाती हैं, बाबरनामा किसने लिखा है, या फिर कुछ ऐसी किताबें और भी होती हैं जो कि पुरानी होती हैं, या किस भाषा में लिखी गई, जैसे कभी-कभी प्रश्न ये भी बनता है कि रामचरितमानस को किसने लिखा है या किस भाषा में लिखा गया है, ठीक है। जायसी की किताबें किताबों के बारे में पूछ लिया जाता है, हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा था, तो इस प्रकार। और तो ये चीज़ें तो बदलती नहीं हैं, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। लेकिन पिछले एक साल के दौरान जो नई नई किताबें आती हैं जिसके लेखक काफ़ी चर्चा में रहते हैं, तो वो किताबें भी आपको यहाँ पर याद रखनी पड़ेंगी। तो नियुक्तियाँ, किताबें और जो व्यक्ति चर्चा में है, पर्सन इन न्यूज़, ठीक है, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख़ासतौर से जो पॉलिटी से संबंधित जो व्यक्ति होते हैं जो चर्चा में रहते हैं और फिल्म और अवार्ड से संबंधित जो व्यक्ति चर्चा में रहते हैं, तो उनके बारे में आपको बताना चाहिए। पर्सन इन न्यूज़ के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। अवार्ड से संबंधित जो क्वेश्चन होते हैं, ज़्यादातर ये स्पोर्ट और फिल्म से आधारित जो अवार्ड होते हैं ये पूछे जाते हैं, तो ये जब अवार्ड आएँ तो वो भी आप इस पर फोकस करें। और जो भी घटनाएं घटती हैं, जो भी इवेंट होते हैं, तो आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे जैसे कि विज्ञान दिवस हो गया, या फिर कोई ऐसी मान लेते हैं कि कोई खेल हो रहा है, तो लगभग जो बड़ी घटना मतलब जो बड़े इवेंट होते हैं उसकी एक थीम लगाई जाती है, तो वो इवेंट और थीम आपको पढ़ना है। सैन्य अभ्यास के बारे में आप फोकस करते रहिए, खासतौर से दो तीन बातें कि जो सैन्य अभ्यास है वो किन किन देशों के बीच में हो रहा है, दूसरी बात कहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो देश का नाम इंपॉर्टेंट होता है और कहाँ पर हो रहा है, ठीक है। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं तो ये भी पढ़ सकते हैं कि पहली बार कब हुआ, पहली बार ये कब हुआ और चर्चा में कब आया, ठीक है। इसके अलावा जो एम ओ यूज़ हैं, एम ओ आई हैं, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इनसाइट्स वगैरह, ये सब आप देखते रहेंगे तो करंट अफेयर आपके नियमित तौर से चलती रहेगी। इसके अलावा दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आ, हर महीने के अंत में मैं सारे महीने का जो करंट अफेयर होता है उस पर आधारित एक छोटी सी पतली सी ई बुक लॉन्च कर देता हूँ और इसकी कीमत ज़्यादा नहीं होती है, मात्र पंद्रह से बीस रुपये होती है। अगर आप चाहें तो अगर नियमित तौर से आप पढ़ रहे हैं तो उसका जो रिवीजन है आप इस ई बुक के माध्यम से कर सकते हैं, फिर आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि मेरा प्रयास रहता है कि इस ई बुक में स्टेटिक और करंट के सारे पोर्शन ले लिए जाएँ और किताब को संक्षिप्त रखा जाए, यानी कि मात्र ये जो किताब होती है ये 20 से 25 पेजेस की होती है। तो अगर आप चाहें तो इसको परचेज परचेज कर सकते हैं और फरवरी तक का जो ई बुक है ये अवेलेबल है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप चाहें तो अभी जाकर ये पीडीएफ ले सकते हैं और इसका प्रिंट आउट भी आप आसानी से मार्केट में ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। मतलब कुल मिला के तीस चालीस रुपये में आपका काम बन जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Please do like and share और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।